नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप। अभी मैं मौजूद हूं जगदीशपुर प्रखंड के भवानीपुर देशरी पंचायत में। यहां मेरे साथ चर्चा में मौजूद हैं सरपंच प्रत्याशी बिहारी यादव जी और ये निवर्तमान सरपंच भी हैं, सरपंच संघ के अध्यक्ष भी थे जगदीशपुर प्रखंड के। इस बार चुनाव में ये फिर से अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर सरपंच को पंचायत क्षेत्र में कौन कौन से न्याय क्षेत्र में क्या क्या अधिकार है, कौन कौन से कार्यभार इनको देखने होते हैं, इनका क्या कार्य कार्य रूप होता है, इन सभी चीज़ों पर नज़र डालेंगे। साथ ही जानेंगे कि इनका पुराना कार्यकाल, पिछला कार्यकाल कैसा रहा, किन मुद्दों को देखकर ये न्याय करते हैं, किस प्रकार से ये न्याय व्यवस्था को ग्रामीण स्तर पर बनाए रखते हैं। इन सब न्याय व्यवस्था की सारी जिम्मेदारी बनाए रखने की जिम्मेदारी सरपंच की होती है। इन्हीं बातों पर चर्चा करेंगे, आपको बताएंगे कि ग्रामीण क्षेत्र में छोटे मोटे मामले कैसे निपटाए जाते हैं, सरपंच का मुख्य काम क्या होता है। सबसे पहले बिहारी यादव जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल SILK TV में।
जी, आप लोग का भी स्वागत है और हम अपने तरफ से सारे जनता को प्रणाम करते हैं। जिस तरह हमको पाँच साल आप लोगों ने चुना और हम अभी तक खड़े उतरे हैं। अभी तक मेरा पंचायत नहीं बल्कि कोई प्रखंड में भी मेरा कोई ऐसा शिकवा शिकायत नहीं रहा है। और आज तक हमने किसी से वंशावली हो या ज़मीन जगह का फैसला हो या घर का बंटवारा हो या भाई भाई का झगड़ा हो, आज तक हमने जो भी किया है वो निस्वार्थ किया है और आगे भी करता रहूँगा।
आप पिछला पाँच साल आपका कार्यकाल अब खत्म हो चुका है, आपने फिर से नॉमिनेशन करवाया, फिर से चुनावी दावेदारी पेश कर रहे हैं आप। नल छाप आपका चुनाव चिन्ह है। क्या लगता है आपको, यदि इस प्रकार से आपने जन समाज में न्याय बनाए रखा, जनता आपसे खुश है, आपको पिछली बार सभी ने अपना वोट देकर विजयी बनाया था, अगर इस प्रकार से जनता का समर्थन आपको लगातार मिल रहा है तो फिर सरपंच के प्रत्याशी ही क्यों, मुखिया के प्रत्याशी क्यों नहीं?
जी नहीं, मुखिया का प्रत्याशी इसलिए नहीं हम बन सकते हैं क्योंकि लास्ट में जो वोट होता है मुखिया पर, मुखिया का, वो जो है अपने कुछ स्वजातीय पे चले जाते हैं और मैं अपने पंचायत में अल्पसंख्यक गिनती में आता हूँ, इसलिए। और मैं पाँच साल जो सरपंच रहा, मैं जनता से पहले इसका मजदूरी ले लूँगा और उसके बाद देख लेंगे जन, जनता के साथ अगर हमने काम किया होगा तो उचित हमको मजदूरी मिलेगा। इस पाँच साल के बाद जो है फिर आगे के लिए सोचेंगे।
मतलब आप इस बात को मानते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र की राजनीति जात पात और समुदाय को लेकर कहीं ना कहीं बंटती है और क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में मुखिया या फिर सरपंच का चुनाव राजनीति जात पात में सिमट कर रह जाता है। यदि बात करें, आप बोल रहे हैं कि आप अल्पसंख्यक हैं पूरे प्रखंड पंचायत में, क्या लगता है आपको आपको आपके वोटर जो आपको सरपंच बनने वक्त वोट देते हैं वो भी तो किसी अन्य जात से आते हैं, तो सरपंच के लिए यदि वो आपको वोट कर सकते हैं तो मुखिया के लिए क्यों नहीं कर सकते?
अभी मुखिया के लिए इसलिए नहीं करते हैं कि मुखिया में जो है कुछ ज़्यादा अमाउंट खर्चा होता है, जो कि वो चीज़ हमसे अभी संभव नहीं है। और इस बार का मजदूरी ले लेते हैं, फिर अगले पाँच साल में गुजरने के बाद फिर देखेंगे, प्रयास करेंगे।
अच्छा, पाँच साल पाँच साल आप सरपंच रहे, आपने न्याय व्यवस्था संभाला ग्रामीण क्षेत्र में, छोटी बड़ी जो भी मामले आए आपने उसे निपटाया। क्या कहना है आपको, कैसा रहा आपका पुराना कार्यकाल, पिछला कार्यकाल, किस प्रकार से आपने न्याय बनाए रखा ग्रामीण क्षेत्र में?
जी, आप लोग भी तो पंचायत घूमते हैं और प्रखंड घूमते हैं, कहीं अगर समय आप लोग को मिले तो मिनट दो मिनट किसी जनता से आप पता कर सकते हैं। किसी से आज तक मेरा कोई दो रुपये का लेना देना नहीं रहा। यहाँ तक कि जो भी बीपीएल परिवार था, एक सौ रुपया जो रसीद कटाने में सरकार के खाते में जमा होता है, उसको भी हमने बीपीएल का रूप दिया। जो भी बीपीएल था उसको माफ़ किया गया है। और सरकार से जो भी पैसा हम लोग एक सौ रुपया करके दिए हैं वो भी जमा है। हम लोग का पाँच साल का कार्यकाल बहुत अच्छा रहा और अभी तक भी जनता का सहयोग अच्छा है। अब आगे देखिए, पाँच साल गुजरने के बाद फिर हम दूसरा कुछ चुनाव के बारे में सोचेंगे। बस एक ही बार जो है सरपंच का काम किए हैं, पहले जो इस जो काम किए हैं पहले उसका मजदूरी ले ले, उसके बाद आगे का चर्चा करेंगे।
पाँच साल आपने न्याय व्यवस्था संभाला, जो भी छोटी बड़ी मामले थीं उन सभी का आपने निष्पादन किया। कोई एक ऐसा मामला जो समाज का कोड़ बना हो, बहुत पहले से वो मामला अटका पड़ा हो जिसका न्याय आपने किया, ऐसा कोई एक वाकया हुआ हो, ऐसी कोई एक घटना जो आप हमारे दर्शकों तक पहुंचाना चाहते हैं तो आप बता सकते हैं।
जी, हमारे सरपंच बनने के बाद मैं अध्यक्ष बना और अध्यक्ष के कार्यकाल में एक जगदीशपुर प्रखंड का बस्ती पड़ता है नपटोलिया, जो कि हॉस्पिटल के पीछे है। वहाँ जो है गरीब परिवार में सौ साल पहले से, जैसा सुनता सुनने में आ रहा है, सौ साल पहले से जो है वहाँ जगदीश तांती और पतली तांती के बीच में जो है बहुत ज़्यादा दिन से विवाद था, जो कि बहुत सारे नेता ने सुलझाने का भी प्रयास किया और लेकिन सुलझ नहीं सका। और हमने दोनों से बात किया अलग अलग होकर के। उसके बाद मैं फीता लेके गया और जहाँ भी पर विवाद था उस विवाद को हमने दस मिनट के अंदर ख़त्म कर दिया और फीता गिरा करके उस जगह दीवार दिलवा दिया। आज दोनों सुखी संपन्न है और कहीं कोई मार झगड़ा नहीं हो रहा है। यही एक समस्या जो है सौ साल पुराना झगड़ा हम निपटाए हैं।
मतलब कोई एक समस्या भैयारी लड़ाई या फिर पड़ोसी से किसी बात को लेकर समस्या यदि सौ साल तक चले तो आप समझ सकते हैं किस प्रकार के युद्ध का वातावरण होगा वहाँ पर। और आपने अगर उसे दस मिनट में सुलझाया, क्या रिएक्शन था वहाँ की जनता का इसके बाद? इस चीज़ को, जो चीज़ सौ साल से कोड़ बना हुआ था उसे आपने दस मिनट में सुलझाया, क्या कहना था वहाँ की जनता का इस निर्णय के बाद, इस डिसीजन के बाद?
देखिए, गांव का माहौल में क्या होता है, आदमी जो है झगड़ा जो होता है तो दो भाई में या दो गोतिया में होता है, लेकिन अगल बगल के जो लोग होते हैं उन्होंने और लड़ाने का काम करता है। तो वो चीज़ को सबसे पहले हमने समझा, तो इसलिए वहाँ से हट करके हम दोनों को एक बंद कमरे में बैठाया और दोनों का कोई भी फैमिली नहीं रहा, ना किसी का पत्नी रहा, ना किसी का बच्चा रहा और ना किसी का जो है गोतिया लया रहा। मैं दोनों को सिर्फ रूम में बैठाया और दोनों से एक ही बात किया कि जो हम कर रहे हैं इस चीज़ को मान लीजिए, चूँकि इसलिए कि इतना दिन से आप लोग लड़ते हुए आ रहे हैं। हमारे एक सरपंच हैं जगदीशपुर के, राजीव कुमार शाह की माँ जी, जो कि राजीव शाह उनके बदले में गए थे समझाने, जो उनके उनके साथ भी जो है कुछ जो है दुर्व्यवहार किया गया था। तो हमको सूचना मिला तो सरपंच संघ का अध्यक्ष होने के नाते जो है पुनः पंद्रह दिन के बाद हमने इस पर एक्शन लिया और दोनों पार्टी का जो है समाधान कर दिया।
चलिए, न्याय व्यवस्था आपने ग्रामीण क्षेत्र में बनाए रखा, समाज में आपने न्याय व्यवस्था को तवज्जो दिया, ये बहुत ही अहमियत रखता है, ये बहुत ही बड़ी बात है। एक सवाल आपसे सरपंच होने के नाते पूछना चाहूँगा, जानना चाहूँगा, चूँकि आप सरपंच हैं, पाँच साल आपने भी पूरे क्षेत्र का दौरा किया, जनता से आपको भी संपर्क है, आप भी जनसंपर्क अभियान करते हैं। मुखिया द्वारा पिछले पाँच साल में किया गया विकास कार्य या किया गया घोटाला कैसा रहा, एक न्यूट्रल राय दीजिए आप।
मेरे पंचायत में सिर्फ लूट हुआ है और यहाँ तक कि वृद्धा पेंशन के नाम पर भी पैसा लिया गया है। अभी तक बहुत आदमी का जो है गाय वाला सेठ का भी पैसा लेकर के जो है रखा हुआ है और अभी तक उनको नहीं मिला है। तो मेरे पास तो कुछ ऐसा है नहीं, लेकिन हमने भी मुखिया जी को फ़ोन किया था और बताया था कि देखिए मुखिया जी, गरीब लोग का पैसा आप रख लिए हैं, सामने में चुनाव आ रहा है, जनता मेरे पास आ रहा है, तो इसके वजह से हो सकता है कि अगर जनता का काम हम अब अगर अब नहीं सुनेंगे तो हो सकता है कि जनता हमारे लिए भी कुछ सोच सकता है। तो बदनाम तो प्रतिनिधि हम भी हैं, हम तो कुछ हो रहे हैं। इसलिए अगर जिनका पैसा लिए हैं, अगर काम नहीं कर सके हैं तो उसको हाथ जोड़ के मेरा विनती है, उनको पैसा रिटर्न करवा दीजिए। तो मुखिया जी का कहना हुआ कि पैसा हमने नहीं लिया है, जो मेरे साथ में घूमता घूमते हैं बिचौलिया के द्वारा पैसा लिया गया है। तो अभी तो बिचौलिया को पकड़ने का समय मेरे पास है नहीं, अभी तो आचार संहिता है, उनतीस को इलेक्शन है, उसके बाद देखते हैं जिन जिन गरीबों का पैसा लेकर रखा गया उनको मैं वापस दिलाने का काम करूंगा।
ये बिचौलिया गांव के विकास में बहुत ही बड़ा रोड़ा है, और आपको क्या लगता है कि जहां तक गांव की बदतर स्थिति की हम ज़िम्मेदारी या फिर कहें तो बदतर स्थिति का जिम्मा सौंपें तो वो बिचौलियों के कंधे पर चला जाता है। बिचौलिया कहीं ना कहीं विकास को रोक कर रख लेते हैं और इसमें बदनाम जनप्रतिनिधि भी हो जाते हैं। क्योंकि आप सरपंच हैं और किसी समाज के सरपंच का यदि ये कहना है कि उनके समाज में, उनके पंचायत में जरा सा भी विकास नहीं हुआ है, सिर्फ घोटाला हुआ है, तो आप समझ सकते हैं आम जनता किस प्रकार से यहाँ त्राहिमाम होगी। और यदि वृद्धा पेंशन के नाम पे भी वृद्धों से पैसा लिया जाए तो आप इस बात का भी आंकड़ा लगा सकते हैं कि जनप्रतिनिधि भ्रष्ट ही नहीं, बहुत बड़े भ्रष्टाचारी हो चुके हैं। और अगर यही स्थिति ग्रामीण क्षेत्र में लगातार बनी रही तो गांव में विकास करना एक बहुत बड़ी मुश्किल काम हो जाएगी, मुश्किल चीज़ें हो जाएगी, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में विकास इन्हीं दो तीन जनप्रतिनिधियों के हाथ में होता है। और यदि इस प्रकार से ये लूट खसोट कर अपना जेब भरने लगे तो विकास एक बहुत बड़ी समस्या बनकर उभरेगी। हमारे साथ थे जगदीशपुर के भवानीपुर देसरी पंचायत के सरपंच बिहारी यादव। इन्होंने बताया न्याय व्यवस्था किस प्रकार से पिछले पाँच साल में इन्होंने बनाए रखा, इस चुनाव में इनका क्या मुद्दा है, किस प्रकार से ये आगे भी काम करेंगे, इनके कार्यशैली पर भी बात हुई, इन्होंने कौन कौन से काम निपटाए, कौन कौन से मामले निपटाए, जो सौ साल से पड़ा हुआ मामला था उनका भी इन्होंने समाधान किया। इनसे ये भी जाना हमने कि इनके पंचायत क्षेत्र में किस प्रकार से विकास कार्य हुआ या भ्रष्टाचार हुआ, उन सभी चीज़ों पर इन्होंने अपनी बातें रखी, अपनी राय रखी। हम लगातार ग्रामीण क्षेत्र का भ्रमण कर आपको यहाँ की स्थिति से अवगत कराएंगे। आप बने रहिए SILK TV पर। video जर्नलिस्ट सुमित के साथ मैं सत्यम। जय हिंद।